बहुत लोग चैट GPT का यूज़ कर रहे हैं 2025 में टेक्स्ट कंटेंट जनरेट करने के लिए। आप शायद AI का इस्तेमाल अपनी कंपनी में भी कर रहे होंगे अपनी कंपनी प्रोसेसेस को बेटर करने के लिए। मैं कुछ लोगों को जानता हूँ जो AI का इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी वेबसाइट पे कस्टमर सपोर्ट टिकट्स को मैनेज करने के लिए, कि किसी कस्टमर को कोई क्वेरी है, वो आएगा, चैटबॉट से बात करेगा और क्वेरी सॉल्व हो जाएगी। कुछ लोग मार्केटिंग में ऑटोमेशंस का इस्तेमाल कर रहे हैं, AI ऑटोमेशंस का। कुछ लोग AI agents बना रहे हैं। अगर मैं इन सब यूज़ केसेस में से खाली कस्टमर सपोर्ट को पकड़ूँ तो एज अ कस्टमर मैं कभी भी एक चैटबॉट से बातें करके अपनी क्वेरीज को आंसर नहीं कराना चाहता। वो बहुत अननेचुरल फील होता है कि मैं एक डब्बे से बातें कर रहा हूँ, मेरे को पता नहीं है, अनसर्टेनिटी है कि वो सही जवाब दे पाएगा या नहीं, मैं इसको ट्रस्ट कर सकता हूँ या नहीं। बहुत अनसर्टेन सा एक्सपीरियंस है, बहुत अननेचुरल है मेरे लिए। लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ कि हम इस एक्सपीरियंस को बेटर कर सकते हैं एक वॉइस एजेंट बना के, वॉइस एजेंट जिसको आपके कस्टमर्स कॉल कर सकते हैं या ये आपके कस्टमर्स को कॉल कर सकता है फॉर what ever reason, and फिर बिल्कुल ह्यूमन की तरह बात करके उनकी क्वेरीज को आंसर कर सकता है, उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकता है। आगे बढ़ने से पहले हम थोड़े से फ़ायदे और नुकसान जान लेते हैं एक कस्टमर सपोर्ट एजेंट के जो कि ह्यूमन है और एक AI एजेंट के। तो एक कस्टमर सपोर्ट एजेंट जो कि ह्यूमन है वो बहुत महंगा पड़ता है। क्यों? क्योंकि उसकी सैलरी आपको पे करनी है, उसकी ग्रोथ का आपको ध्यान रखना है, और तरह की एचआर एक्टिविटीज़ का आपको ध्यान रखना होगा जिसमें और ज़्यादा कॉस्ट जाएगी, और एक ह्यूमन की लिमिटेशन है, एक इंसान कितनी ही कॉल्स कर लेगा एक दिन में। और अगेन आप 24/7 सपोर्ट नहीं दे सकते क्योंकि 24/7 सपोर्ट के लिए आपको और लोग ऐड करने होंगे अपनी टीम में, तो ह्यूमंस काफ़ी लिमिट हो जाते हैं। वहीं पर AI अनलिमिटेड काम कर सकता है, वो 24/7 काम कर सकता है, कितना भी आप उसको स्केल कर सकते हो। आज वो हो सकता है 100 कॉल्स आंसर कर रहा है, मूविंग फॉरवर्ड अगर आपको ज़रूरत पड़े तो वो 1000 कॉल्स भी आंसर कर पाएगा। तो स्केल का कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ी सी कॉस्ट बढ़ेगी और आपका काम हो जाएगा। कस्टमर्स को वेट नहीं करना पड़ेगा किसी से बात करने के लिए, वो किसी टेलीकॉलर्स की लाइन में नहीं लगेंगे कि आपका नंबर है 6, अब फिर म्यूज़िक चलेगा और मैं वेट करूँगा, ऐसा कुछ नहीं। मैं फ़ोन मिलाऊंगा, इमीडिएटली वो एजेंट मेरे को आंसर करेगा और जो भी मुझे पूछना होगा मैं उससे पूछ सकता हूँ। मुझे शायद एज अ कस्टमर पता भी ना चले कि वो एक AI एजेंट है, ना कि एक रियल ह्यूमन। जो टूल हम आज यूज़ करने वाले हैं अपना वॉइस एजेंट बनाने के लिए, उसका नाम है Vapi. Vapi एक बहुत ही अच्छा टूल है बिना कोड के वॉइस एजेंट्स बनाने के लिए, जिसको आप कॉल कर सकते हो, उससे बातें कर सकते हो। और भी टूल्स मार्केट में एग्जिस्ट करते हैं, कुछ टूल्स इंडिया में भी बन गए हैं जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, लेकिन उनको हम फ्यूचर वीडियोस में देखेंगे। अभी के लिए Vapi is a good option क्योंकि इस पर मैंने काफ़ी एजेंट्स बनाए हुए हैं और मैंने इन एजेंट्स को सेल भी किया हुआ है अपने कस्टमर्स को, तो I know this is a solid platform. तो, अ, यहाँ पर आप इसका लैंडिंग पेज देख सकते हैं, इसके फीचर्स देख सकते हैं, यूज़ केसेस पढ़ सकते हैं। जब आप कन्विंस हो जाएं तो आप लॉगिन साइन अप करके डैशबोर्ड पर आ जाइए।
जैसे ही आप डैशबोर्ड पे आएंगे तो ये आपको कुछ मेट्रिक्स दिखाएगा। हो सकता है आपकी ऑनबोर्डिंग थोड़ी डिफरेंट हो, बट मुझे ये मेरे मेट्रिक्स दिखा रहा है कुछ बेसिक कॉल्स के बारे में। आ, मुझे ये नहीं देखना है अभी के लिए। तो I will go to assistants. Assistants में मेरे पास्ट असिस्टेंट्स दिख रहे हैं, तो मैं इसको फोल्डर को बंद करता हूँ और एक नया असिस्टेंट क्रिएट करता हूँ। तो इस असिस्टेंट का नाम होगा एप्पल customer support agent. तो हम एक एजेंट बना रहे हैं जो कि Apple the company, iPhone company, उसके सपोर्ट के लिए हम एक वॉइस एजेंट बना रहे हैं कि अगर किसी को आईफोन में या किसी मैकबुक में या किसी भी एप्पल प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो इस एजेंट को फ़ोन कर सकते हैं और ये उनकी क्वेरीज को रिजॉल्व कर सकता है। ठीक है, हम चाहें तो कोई क्विक स्टार्ट टेम्पलेट भी यूज़ कर सकते हैं, बट अभी के लिए I will start with a blank template. तो मैं इसको टैप करता हूँ, क्रिएट असिस्टेंट, परफेक्ट। तो ये मेरा असिस्टेंट बन गया है। अब आप देखते हैं, देख सकते हैं कि यहाँ पर ऊपर टैब्स अवेलेबल हैं, model, transcriber, voice, tools, analysis, advanced. ये सब क्या है हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहला है मॉडल। मॉडल है जैसे कि OpenAI का G P T three, G P T four, G P T four point one, ये सारे मॉडल्स हैं, तो वो हम यहाँ पर चूज़ करते हैं। ओके, तो अभी के लिए मैं प्रोवाइडर OpenAI रखता हूँ, मॉडल चेंज कर देता हूँ फोर पॉइंट वन मिनी, जो कि सबसे लेटेस्ट मॉडल है। अ, यहाँ पे फर्स्ट मैसेज भी मैं चेंज कर सकता हूँ। सो मैं लिखता हूँ hi there, this is Keshav from Apple customer support, how may I assist you today. So ये आपका फर्स्ट मैसेज है। जैसे ही कोई इस एजेंट को कॉल करेगा, सबसे पहले वो एजेंट क्या बोलेगा, ये वो मैसेज है। तो ये बोल रहा है hi, I am Keshav from Apple support, how may I assist you today. तो बेसिक सा मैसेज है। हम एक सिस्टम प्रॉम्प्ट भी दे सकते हैं। आपने चैट जीपीटी अगर पहले यूज़ किया है तो आपको पता होगा कि सिस्टम प्रॉम्प्ट एक चीज़ होती है जिससे हम उसको थोड़ा कॉन्टेक्स्ट देते हैं कि वो किस तरीके से हमें हेल्प करे, उसका काम क्या है। तो ये सिस्टम प्रॉम्प्ट के थ्रू होता है। आ, मैंने एक प्रॉम्प्ट लिखा हुआ है तो मैं उसको पढ़वाता हूँ आपको। तो ये Apple customer support agent prompt है, आ, ये भी मैंने चैट जीपीटी से लिखवाया है बाय द वे। तो सबसे पहले हम उसको एक आइडेंटिटी बता रहे हैं कि you are Keshav, an Apple customer support assistant, you help customers resolve issues with Apple devices and services. Voice and persona कैसा होना चाहिए इस असिस्टेंट का, फ्रेंडली होना चाहिए, पेशेंट होना चाहिए, कॉन्वर्सेशनल टोन होनी चाहिए, कॉन्वर्सेशन का फ्लो कैसा होगा सबसे पहले वो इंट्रोड्यूस करेगा जैसे हमने अपने फर्स्ट मैसेज में लिखा है। उसके बाद इशू आइडेंटिफाई करेगा, तो could you tell me what's happening, या फिर कोई फॉलो अप क्वेश्चन पूछ लेगा, ट्रबल शूट करने में हेल्प करेगा, तो वो कुछ बेसिक सोल्यूशंस देगा पहले, start with basic solutions, provide clear step by step instructions. फिर वो रेजोल्यूशन देगा, क्लोजिंग करेगा कि जब आ, कोई रेजोल्यूशन पूरा हो चुका है, कस्टमर को वो हेल्प कर चुका है, तो वो कॉल को एंड कैसे करे। कुछ गाइडलाइंस इसको दिए हमने कि रिस्पॉन्सेज को कॉन्वर्सेशनल रखना है, एक क्वेश्चन एक बारे में पूछना है, एम्पैथी रखनी है थोड़ी सी कि कस्टमर अगर फ्रस्ट्रेटेड है तो थोड़ा सा एम्पैथेटिकली बिहेव करना है। सिनेरियोज कैसे हैंडल करे उसको भी हमने दिखाया है यहाँ पर कि कॉमन इश्यूज़ क्या हो सकते हैं, जब कस्टमर्स फ्रस्ट्रेटेड हों तो कैसे उनको टैकल करे, बोले कि I understand your frustration. Knowledge base अगर हम इसको चाहें तो दे सकते हैं, आ, वो हमारे यहाँ Vapi में भी एक फीचर है, या फिर आप सिस्टम प्रॉम्प्ट में भी थोड़ा दे सकते हो नॉलेज, विच इज़ कि क्या क्या सोल्यूशंस हैं कनेक्टिविटी का, आई क्लाउड के क्या इशू हो सकते हैं, ऐप में क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, उसका सोल्यूशन क्या है कि फोर्स क्विट करो, अपडेट करो, री इंस्टॉल करो। तो ये छोटी सी आ, एक कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्स्ट है, बट आप ज़्यादा भी दे सकते हो इसको। कुछ लिमिटेशंस हैं तो वो भी हम यहाँ लिख सकते हैं कि क्या काम ये नहीं कर सकता। और लास्ट में remember to resolve issues efficiently while creating a positive experience. Simple सा सिस्टम प्रॉम्प्ट है, मैं इसको कॉपी करूँगा यहाँ से लेकर यहाँ तक और Vapi में आकर पेस्ट कर दूंगा इस तरीके से। आ, ये मार्कडाउन में नहीं है, आप चैट जीपीटी में जाकर इसको मार्कडाउन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चैट जीपीटी में जाता हूँ, इसको बोलता हूँ convert this to markdown. Markdown एक टेक्स्ट फॉर्मेट है, तो ये उसको मार्कडाउन में कन्वर्ट कर देगा। Just give it a moment. Perfect, ये हो गया है। मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँगा, Vapi में आऊँगा और पूरे को हटाकर ये पेस्ट कर दूंगा। तो इससे उसको पढ़ने में थोड़ा सा ईजी हो जाएगा, आपको भी कल को एडिट करने में थोड़ा ईजी हो जाएगा। तो बस ये फॉर्मेटिंग हुई है थोड़ी सी। परफेक्ट, नीचे आते हैं, या फिर हम ट्रांसक्राइबर पे टैप कर देंगे तो सीधा हमें वो वहाँ ले जाएगा ट्रांसक्राइबर सेक्शन में पेज के। तो ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है वॉइस को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना। जो भी मैं बोलूँगा इस एजेंट को कॉल पर, वो पहले उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करेगा, टेक्स्ट में कन्वर्ट करके एलएलएम को भेजेगा, वहाँ से आंसर आएगा, फिर फिर से उसको वॉइस में कन्वर्ट करेगा और फिर बोलेगा। तो सबसे पहला स्टेप है ट्रांसक्रिप्शन, कि सुनेगा और फिर ट्रांसक्राइब करेगा। तो ट्रांसक्रिप्शन के लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, Deepgram, जो कि एक प्रोवाइडर है। ऐसे और भी प्रोवाइडर्स हैं, जैसे असेंबली एआई भी बहुत अच्छा है, मुझे पर्सनली Deepgram पसंद है, काफ़ी फास्ट है, काफ़ी फीचर्स हैं इसके अंदर। तो Deepgram चूज़ करेंगे, लैंग्वेज इंग्लिश रहेगी, model Nova three which is fine. यहाँ पर और भी कुछ मैं चेंज नहीं करूँगा। नीचे आता हूँ वॉइस में, तो वॉइस कॉन्फ़िगरेशन खोल लेते हैं। तो प्रोवाइडर Vapi है अभी करेंटली, मुझे दूसरा प्रोवाइडर चाहिए, मैं Eleven Labs यूज़ करना चाहता हूँ। Eleven Labs एक और एआई कंपनी है जो कि बहुत अच्छे वॉइसेस बनाती है AI से। सो, मैं अगर Eleven Labs पे जाऊँ और लॉगिन करूँ तो मैं यहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ वॉइसेस देख सकता हूँ। आपको जो वॉइस पसंद आए आप उसको व्यू कीजिए और यहाँ से आईडी कॉपी कर लीजिए। वापस आके आप चाहें तो यहाँ पे भी ढूंढ सकते हैं कोई, बट अगर आपको कोई नहीं मिल रहा है कुछ अच्छा तो आप ऐड वॉइस आईडी मैनुअली करके यहाँ पर वो वॉइस आईडी डाल दीजिए। मैं एक वॉइस आईडी डालूंगा जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। मॉडल हम यही रखेंगे, eleven turbo V two point five, perfect. Additional configuration देख लेते हैं कि हमें कुछ करनी है तो। तो स्टेबिलिटी मैं चाहता हूँ थोड़ी सी रहे इसमें, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन तक ले जाऊँगा मैं कि वॉइस थोड़ी सी स्टेबल रहेगी। Speed is fine, clarity, exaggeration, ये सब ठीक है। इन सब ऑप्शंस को आप हिट एंड ट्राई कर सकते हो। परफेक्ट। नीचे आते हैं, टूल्स मुझे कोई नहीं कनेक्ट करने हैं, कस्टम फंक्शंस नहीं करना है, समरी वगैरह कुछ भी नहीं करना है। हम आज एक बहुत सिंपल सा वॉइस एजेंट बना रहे हैं। ये सब चीज़ें यूज़ करके हम काफ़ी कॉम्प्लेक्स एजेंट्स भी बना सकते हैं, बट अभी के लिए सब कुछ सिंपल रखते हैं। मैं और कुछ भी यूज़ नहीं करूँगा। एक बार एडवांस देख लेते हैं कि उसके अंदर हमें कुछ करना है क्या। सो ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन है तो आपका हर कॉल रिकॉर्ड होगा, उसको आप बाद में जाके देख सकते हैं, सुन सकते हैं। और कुछ मैं अभी नहीं करना चाहता, दिस इज़ परफेक्ट. तो यहाँ पे हम उसको टेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। टेस्ट कैसे कर सकते हैं कि मैं सीधा इस पर टैप करूँगा टॉक टू असिस्टेंट और फिर इससे बात करके देखता हूँ।
Hi there, this is Keshav from Apple Customer Support. How may I assist you today?
My phone is not charging.
I'm sorry to hear your iPhone isn't charging. Let's see if we can get that sorted out. Can you tell me if you're using the original charging cable and adapter that came with your phone?
Yes.
Also, is the charging cable or port showing any visible damage or debris?
Uh, no, I'm I'm using the same charger that came with the phone, and also there's no damage. It just uh, it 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 was working absolutely fine, but then it stopped one day. So I don't know what happened.
Thanks for letting me know. So your iPhone stopped charging suddenly, even though you're using the original charger and there's no visible damage, right? Let's try a couple of quick things. First, can you try plugging your charger into a different power outlet or USB port just to rule out any issue with the power source? Let me know if that makes any difference.
Uh, I did try that; it did not work.
Got it. Thanks for trying that. Next, let's check the charging port on your iPhone.
Oh, uh, wait, wait, wait.
Sometimes lint or dust.
Just just one moment. Sorry, sorry to cut you off. I just noticed my phone is charging now. Uh, this is absolutely fine. Thanks a lot. You helped me. Like this was really helpful. Thanks a lot.
Oh, that's great to hear. I'm really glad it started charging again. Sometimes just giving it a little check or reconnect can do the trick. If you run into any other issues or have questions, don't hesitate to reach out. Thanks for contacting Apple Support and have a fantastic day.
Thanks, bye bye. आप आप देख सकते हो कि मैंने आ, उससे बात की, उसने बहुत ह्यूमनली बहुत ह्यूमन की तरह मेरे से बात करके मेरा इशू को रिजॉल्व किया। मैंने कॉल को जल्दी एंड कर दिया क्योंकि ऑब्वियसली ये एक रियल क्वेरी नहीं थी। बट इस तरीके से आप सेटिंग्स को यहाँ चेंज कर करके बार बार इस टॉक टू असिस्टेंट बटन से बार बार इससे बात कर सकते हो, देख सकते हो अपनी सेटिंग्स को कि वो सही परफॉर्म कर रही है नहीं कर रही है। हिट एंड ट्राई करो। जब ये पूरा डन हो जाए तो अब हमें इसको रियल नंबर से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर आना होगा फ़ोन नंबर्स में, क्योंकि हमें एक फ़ोन नंबर कनेक्ट करना होगा यहाँ से। तो मेरे पास ऑलरेडी एक नंबर कनेक्टेड है, मैं क्रिएट न्यू नंबर पे जा सकता हूँ अगर मुझे एक और नंबर कनेक्ट करना है तो। तो यहाँ पे Vapi भी फ्री नंबर्स प्रोवाइड करता है, लेकिन वो सिर्फ यूएस में फीचर अवेलेबल है। इंडिया में आप Twilio से नंबर खरीद सकते हैं। तो Twilio एक और सर्विस है, इसके बारे में शायद कुछ लोगों ने सुना होगा। तो Twilio पे लॉगिन कीजिए, आप उसमें जब आएंगे डैशबोर्ड में तो फ़ोन नंबर्स के अंदर बाय अ नंबर में जाकर आप एक नंबर खरीद सकते हैं। यहाँ से नंबर चूज़ कर लीजिए, उसकी पेमेंट कर दीजिए। बहुत सस्ते में आपको नंबर्स मिल सकता है, नंबर्स नंबर्स मिल जाते हैं। जब आप ख़रीद लेंगे तो एक्टिव नंबर्स में आ जाइए, क्योंकि वो नंबर ख़रीद के आपके एक्टिव नंबर्स में दिखने लगेगा। यहाँ से वो नंबर कॉपी कर लीजिए। तो जैसे मैं इसको कॉपी करता हूँ, Vapi में आता हूँ और यहाँ नंबर पेस्ट कर दूंगा। अब ये मुझसे दो चीज़ें और मांग रहा है, Twilio अकाउंट एस I D और Twilio ऑथ टोकन। तो ये दोनों चीज़ें मुझे कहाँ मिलेंगी? मैं अपने अकाउंट डैशबोर्ड में जाऊँगा और यहाँ पर ये रहा अकाउंट एस I D जो कि मैं यहाँ पेस्ट कर दूंगा, और ये रहा ऑथ टोकन, इसको भी कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और इसको लेबल दे सकते हैं केशव यूएस नंबर या कुछ भी लेबल, और इंपोर्ट कर लीजिए। जब आप इंपोर्ट कर लेंगे तो वो यहाँ पर दिखने लगेगा। अब बस एक चीज़ करनी होगी, मैं फ़ोन नंबर्स में जाकर जो भी नंबर आपने कनेक्ट किया है ना, उसके अंदर अपना असिस्टेंट चूज़ कर लीजिए कि जब इस नंबर को कॉल किया जाएगा तो आपके मल्टीपल असिस्टेंट्स में से कौन से वाला असिस्टेंट आंसर करेगा। तो हमने इसको एप्पल customer support एजेंट को चूज़ करना है। जैसे मैं ये करूँगा तो जैसे ही इस फ़ोन पे इस नंबर पे कॉल मिलाया जाएगा तो फिर ये असिस्टेंट आंसर करेगा। अभी क्योंकि मेरे फ़ोन से रिकॉर्डिंग हो रही है तो मैं इसको करके नहीं दिखा सकता, लेकिन ये काम करता है और इसी तरह काम करेगा। तो इस तरीके से हम बहुत सिंपली वॉइस agents बना सकते हैं, customer support को पूरा ऑटोमेट कर सकते हैं, हज़ारों लोग इस नंबर पे कॉल करके अपनी क्वेरीज को आंसर कर सकते हैं और आपका पूरा का पूरा सिस्टम अनलिमिटेड स्केल कर सकता है बिना एक भी एम्प्लॉय हायर किए। तो ये बहुत पावरफुल चीज़ है। अभी हमने customer support के लिए इसको सॉल्व किया है, हम चाहें तो इसको प्री सेल्स या फिर और भी बहुत सारे यूज़ केसेस में इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके और भी बड़े सारे फीचर्स हैं जिसको हम आगे की वीडियोस में बनाएंगे और देखेंगे। तो अभी के लिए इसको ट्राई कीजिए, उसके ऑप्शंस को हिट एंड ट्राई कीजिए, एजेंट्स बनाइए, कमेंट में लिखिए कि आप क्या बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं। अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो रीच आउट टू अस। हमारी कम्युनिटी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे व्हाट्सएप पे और भी बड़े सारे बिल्डर्स एक साथ नॉलेज शेयर करते हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं। हम लोग हर वीकेंड सेशन भी करते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे अपने क्वेश्चंस पुटअप कर सकते हो, अगर आप कुछ बना रहे हो तो उसको शोकेस कर सकते हो। तो I see you in the next video. Thanks a lot for watching this.